प्रेंट विल्कम बेक टू जी सवन असिस्ट चैनल और आज की इस वीडियो में आपको रहता हूंगा कि क्या सर्वाइबल हीरूज यह जो हमारा गेम है ऑफलाइन में वाइर करेगा कि नहीं तो चेक कर लेते हैं यहां पर मैं अपना मोबाइल डेटर ओफ कर देता हूं तो हाँ यह जो है न यह एक ओनलाइन गेम है ज्यादा टाइम वेजट नहीं करूंगा बठा गेम प्ले दिखाऊंगा तो अपना मोबाइल डेटर ओन कर लेता हूं एंड कंफर्म पर क्लिक करता हूं इससे बात करें गेम के साइज की न तो इसका साइज 1.1 GB के आसपास बाकी जो भी है यहाँ पर यह एक मोबा बेटल रोयाल गेम है एंड इसका एशिया का सरवर जो है बहुत ही जादा वो होता है यार लेक करता है मतलब इसकी वैसे मैंने यूरोप के सरवर से गेम को प्ले कर रहा हूं एशिया के सरवर में तो लोगी नहीं नहीं हो रहा था अब ये गेम की में लोबी है जो की बेसिकल आजकल के गेम जैसी है यहाँ पर सेटिंग के अगर हम बात करें ना तो ग्राफिक्स हाइस तक जाती है तो हम भी हाइस पर रख लेते हैं क्या दिक्कत है और उसके बाद में यहाँ पर नीचे आर्ट इस्टाइल है तो वो तो यहाँ पर कंट्रोल भी आपको देखने को मिल जाएंगे स्टम हट का फीचर यहाँ पर शायद नहीं है चेक करना पड़ेगा तो नहीं है मेरे हिसाब से यहाँ पर बाकि उसके बाद में यहाँ पर साउंड सेटिंग है एंड कोल आउट से वह मतलब जो अपने क्वीक मेसे तीन देखने को मिलेंगे एंड उसके बाद में यहाँ पर मोड की अगर हम बात करें तो एर्केड मोड है लेंड ओफ एशाई है अरे क्या है यह कुछ समझ मिनी यह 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 शार्द यह इवेंट्स का है मैं गलत जगह पर आ गया हूं तो यहाँ पर कहीं पर तो होगा अगर तो हमारा मेच चालो हो रहा है बागी बहुत जाद है यह एस्टीमेट टाइम बता दिया है तो जब तक के लिए हमें बाहर आता हूं यहाँ पर मैं गेम मोड एक बार जरूर देखूंगा क्योंकि यार गेम मोड कहीं ना कहीं तो इसके अंदर में हो गई सही एक्टिविट का फीचर का है यार मिली नीगा है सिलेक्ट करने का चलो जो भी यह उसी के साथ हमको करना पड़ेगा यहां पर इस्टीमेट टाइम भी इत्ता जादा बता दिया तो यह भी थोड़ा सा आप देख लेना वह साथ मैं यूरोप के सर्वर में प्ले करा हूं ना तो इसकी वज अरे बहुत ज्यादा ही टाइम लग रहा है यहां पर से सर्वर भी नहीं सेलेक्ट कर सकते ना और सर्वर सेलेक्ट कर देते ना तो एक बर गेंप्ले में आपको दिखा देता इसका तो बहुत ज्यादा टाइम आप देख सकते हैं इतना टाइम तो इस अच्छा तो आप गे थांक्यू